हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम गोविंद है और आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप टैनिस की बॉल से दूसरा बॉल करा सकते हो तो प्लीज फीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजिए तो फ्रेंड्स ऐसे आपने देखा होगा लेग स्पीन मूव करती है वैसी आपकी दूसरा बॉल मूव करती है तो एक काफी important variation है और अगर आपको एक complete off spinner बनना है तो आपको इस variation को जरू सीखना चाहिए इस variation के use से आप असानी से किसी भी bestman का mind डेवेट कर सकते हैं और I can bet आप उसका wicket भी ले सकते हैं friends अब मैं आपको बताता हूँ कि आपकी दूसरा ball में grip position कैसी होगी first of all आपको क्या करना है आपको अपने तीनों finger को ऐसे band करना है फिर आपको ball के उपर अपने first finger को ऐसे रखना है आपका अंगूठा ऐसे रहेगा फिर आपको अपने finger की help से ball में rotation क्रेट करना है ऐसे like this कि दूसरा ball है आपके इस finger और आपके इस finger के बीच में से deliver होती है ऐसे तो friends off spin में आप आते हो आप ball को ऐसे release करते हो और friends दूसरा ball में आप आते हो आप ball को back of the hand ऐसे release करते हो तो friends simple सी बात है कि off spin में आप आते हो आप ball को ऐसे release करते हो और दूसरा ball में आप आते हो आप ball को back of the hand ऐसे release करते हो तो friends ये काफी important variation है और मेरी जो variation की list है इसमें सबसे tough variation है इसको सीखना काफी tough है अगर आपको इस variation को सीखने में कोई problem होती है तो आप इसकी जगा केरम ball का use कर सकते हैं केरम ball को सीखना काफी असान है friends ये variation आपको जितना देखने में असान लगता है उतना है नहीं इस variation पे ball पे control रखना काफी मुस्किल होता है और ball को spin कराना और भी मुस्किल होता है तो इसलिए मेरी आपको यह advice है अगर आपको यह variation सीखना है तो आप सीख सकते हैं पर मेरी तो आपको यह advice है कि आप केरम ball का use करें क्योंकि जो आपकी दूसरा ball है और जो आपकी केरम ball है वो काम एक जैसे करती है बस इनकी grip position में थोड़ा सा difference होता है तो friends अगर आपको इस variation का use करना है तो आपको एक बात ध्यान रखनी है कि आपको हमेशा एकदम simple action का use करना है और please कभी भी awkward action का use मत करना अगर आप awkward action का use करोगे तो आप दूसरा ball को अच्छे से deliver नहीं कर पाऊगे आपको एक बात ध्यान रखनी है कि आपको हमेशा एकदम simple action का use करना है I hope आपको मेरे ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please मेरे चैनल को subscribe कीजिए, like कीजिए, share कीजिए Thanks for watching